अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे नाजरीन, आज जो मैं आपको वीडियो दिखाने लगा हूँ, ये हमने एक जगह पे बारह अड़तालीस की ये बनाई है फायर प्लेस इलेक्ट्रिक। तो ये सारी गोल्डन में हमने तैयार की, इसमें ब्लैक भी होती है और गोल्डन भी होती है। जैसा आप रिक्वायरमेंट कहेंगे ब्लैक कलर ब्लैक भी हो जाएगा, गोल्डन कहेंगे तो गोल्डन में भी ये बन जाएगी। इसकी जो मोटर की एक साल की हम वारंटी देते हैं। तो आपने ऐसी फायर प्लेस बनानी हो इलेक्ट्रिक तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं, मेरा आपकी स्क्रीन पे नंबर आएगा। तो ए ambuilders जो भी काम करते हैं अपनी कंसिडी में और अच्छा कर कर देते हैं अपने क्लाइंट को। तो ये ऊपर हमने सारी ये वॉलेट कलर की, ये वेलवेट में ब्लू कलर की हमने पोशिश की है और इसके अंदर ये सारी बाय शीशा लगा के इसके अंदर लाइट्स लगाई है। ये पूरा हमने सेटअप बनाया है। तो आपको इसका मैं सारा रेट बताऊंगा, कॉस्ट कितनी आती है। ऐसी आपने अगर ये फायर प्लेस बनानी हो तो ये अस्सी से पचहत्तर हज़ार के राउंड बाउंड ये फायर प्लेस बनती है। तो अगर आपने ऑर्डर देना हो, ये देखा मैं आपको रिमोट से ये चेक करवा रहा हूँ। ये ये स्लो भी कर लेते हैं इसको, तो इसको अगर हमें तेज़ चलाना हो तेज़ भी चल सकती है। और ये नीचे जो आपको सामने ये जाली पाइप नज़र जाली आ रही है, इधर से इसकी एयर निकलती है। तो इसकी हम पूरी जब ये बनाते हैं तो इसकी हम पूरी सारी ना पाइप लगा, पीछे से पाइप जो है वो कस्टमर लगा कर देता है, जो इसकी एयर बाहर एग्जॉस्ट जाए। तो ये सारी हम बना कर देते हैं। तो आपने ऐसी फायर प्लेस बनाना चाहें तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं, मेरा आपकी स्क्रीन पे नंबर आएगा। तो इसकी मोटर की जो वारंटी होती है वो एक साल की हम देते हैं। तो लाहौर में बनानी हो, लाहौर से पहले बाहर बनानी हो तो हम आपको ये सारी सर्विस प्रोवाइड कर कर देंगे और अच्छी आपको ये बना कर देंगे। तो इसने आप इसका आपने मुझे साइज़ एग्जैक्ट बताना है क्या साइज़ है, तो उस हिसाब से आपको हम ये सारी मेजरमेंट कर कर उसका रेट बताएंगे। तो इसके बाद आप मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब लाजमी किया करें, मेरी वीडियो को पूरा देखा करें। तो ये हम जो चीज़ बनाते हैं, आप इंटीरियर कराना हो एक्सटीरियर कराना हो घर, तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरा इस वीडियो इस तरह की और भी वीडियो हैं। ये ये जाली है, ये जाली से सारी इसकी ना एयर बाहर आती है। आपका ये ये हमने living room में लगाई है और इसका living room पूरा ना टेम्परेचर, जैसे कि आजकल सर्दी है, सर्दी में ये बड़ा अच्छा वर्क करती है। गैस तो आपको पता है आगे गैस की लोड शेडिंग है, गैस आती नहीं है। तो इसके बाद आप ऐसे ही बनाना चाहते हैं तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद आप मुझे इजाज़त दें।
अल्लाह हाफिज़।